Shree Shivay नमस्तुभ्यम, जय श्री बालाजी महाराज। आज हनुमान जी का दिन है जो कि ग्यारहवें रुद्रावतार है महादेव के, अपने आप में शक्तिपुंज के रूप में हमारे आसपास विद्यमान है। आज सरल से उपाय आपको अपने घर में करने जरूर हैं ताकि बजरंग बली आपके जीवन में सब कार्य सिद्ध कर दे और साथ ही महादेव की कृपा सदा सर्वदा घर परिवार पर बनी रहे। आरंभ करते हैं। सबसे पहले पुरुष जन कम समय दे पाते हैं तो प्रत्येक महिला को करने चाहिए। घर का एक सदस्य भी कोई कार्य कर लेता है ना, पूरा परिवार सुख पाता है। पति हमारे अन्य दायित्वों का निर्वाह कर रहे हैं, धन अर्जन कर रहे हैं, और एक लड़की जो है या एक जो महिला होती है वह पूरे परिवार के लिए कोई कार्य करती है। कहने का अर्थ है सभी तरह के दायित्व तो सभी व्यक्ति निभाते हैं तो परिवार सही तरीके से सही विधि से चलता है। तो ऐसे में पूजा पाठ भी उन क्रियाओं में सबसे महत्वपूर्ण है। तो आप सभी को आवश्यक रूप से आज सरल से कार्य करने हैं, देर न करते हुए शुरू करते हैं। पहला उपाय आप घर पर भी कर सकते हैं बहुत आसानी से। आपको होम लोन है, आपको कोई गाड़ी का मतलब आपने लोन ले रखा है या किसी भी तरह से कोई पैसा लेकर चला गया है या कोई कर्ज रह गया है आपके सर पर, तो उसे आप चुकता करना चाहते हैं ना, तो आज से पवित्र महीना पुरुषोत्तम मास का भी शुरू हो रहा है। तो आज के दिन आप यह उपाय करेंगे तो तत्काल आपको फल मिलेगा। क्या करना है ध्यान से सुनिए। घर पर शिवलिंग विराजमान है तो आज रात्रि के समय, शाम के समय जब आप दिया बत्ती करेंगे या सुबह पूरे दिन भर में कभी भी कर सकते हैं। एक जल का लोटा ले लीजिए, थोड़ा सा ले लीजिए मसूर की दाल। मसूर की दाल जो है आज मंगलवार के दिन उपाय के रूप में सबसे फलित मानी जाती है, रोग कर्ज उतारने के लिए, धन संपदा में वृद्धि करने के लिए। यह उपाय सब कार्यों की सिद्धि के लिए माना जाएगा क्योंकि यह विशेष है। आप सभी को क्या करना है कि एक मुट्ठी मसूर की दाल लेनी है सरलतम तरीके से। यह सभी चीज़ें मंगल ग्रह से जुड़ी होती हैं। आज लाल रंग की वस्तुओं का उपाय और लाल रंग के वस्त्र धारण करना सबसे उत्तम माना जाता है। तो आपको एक मुट्ठी मसूर की दाल लेनी है। सात उपाय इस वीडियो में है, एक भी उपाय कर लेंगे ना तो निश्चित ही आपको लाभ होगा। तो एक मुट्ठी मसूर की दाल आपको लेनी है और महादेव के आगे बैठ जाना है। सबसे पहले शाम के समय में भी महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल समर्पित कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चाहे तो मंदिर में करें, चाहे तो घर के शिवलिंग पर करें। जल नहीं चढ़ाना चाहते, कई स्थानों पर जो है शाम के समय जल नहीं चढ़ाया जाता, तो अपनी अपनी इच्छा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सभी को हाथ में मसूर की दाल ले लेनी है, दाहिने हाथ में ले लीजिए और दाहिने हाथ में मसूर की दाल लेने के बाद ओम ऋण मुक्तेश्वराय नमो नमः, ओम ऋण मुक्तेश्वराय नमो नमः, इस महामंत्र का कम से कम ग्यारह बार, इक्कीस बार, इक्यावन बार या एक सौ आठ बार आपको जाप करना है। और अपने कर्ज का या अपनी मनोकामना, अपनी दुख तकलीफ का रोग इत्यादि है तो भी वह स्मरण करके, भान करके, प्रार्थना कर कर कि महादेव कष्टों का निवारण करें। इस कारण से ऋण मुक्तेश्वर महादेव का आपका विशेष नाम लेकर उपाय कर रही हूँ। ऐसा कहते हुए सभी पूर्ण रूप से पूरी मुट्ठी की मसूर की दाल आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देनी है। आज के चमत्कारी मंगलवार के दिन सरल सा उपाय है, कीजिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। पहला उपाय यह है जो काफ़ी सरल है, घर पर किया जा सकता है। दूसरा उपाय आप सभी को क्या करना है कि हनुमान जी की एक फोटो प्रतिमा होगी घर पर, तो शाम के समय पर उसे विराजमान कर लीजिए। आप भी लाल रंग के कपड़ों का चुनाव कर लीजिए और लाल आसन संभव हो तो वह जो है आप बिछा कर बैठ जाइए। पूर्व दिशा या उत्तर दिशा की ओर अपना मुख कर लीजिए, जल का लोटा रख लीजिए हनुमान जी के आगे और भोग के रूप में जो भी चीज़ समर्पित करते हैं, गुड़, चना, केला इत्यादि, जो भी आप मालपुए या जो भी चीज़ आपके घर पर है वह जो है भाव से समर्पित कर दीजिए और लगा दीजिए चौमुखा दीपक। चौमुखा दीपक चार दिशाओं को रिप्रेजेंट करता है, साथ ही धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को भी उन्नत करने वाला माना जाता है। और जीवन में जो भी परेशानियाँ चल रही हैं, चारों दिशाओं से हनुमान जी महाराज उन संकटों का नाश करते हुए मनोकामना पूर्ति करते हैं, ऐसी मान्यता है। तो संभव हो तो आटे का दीपक लगाए, नहीं तो सामान्य माटी का चौमुखा दीपक लगाए। चौमुखा दीपक के अंदर चाहे तो चमेली का तेल डाले, चाहे तो सरसों का तेल डाले, चाहे तो तिल्ली का तेल डाले, आपकी इच्छा है। हनुमान जी को यह बहुत अधिक प्रिय होती है। चाहे तो न इनके अब न होने की अवस्था में घी का भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। साथ ही उसके अंदर आपको डालना है लौंग का जोड़ा। अब आप सभी विधि विधान से सबसे पहले इस मंत्र को बोले। यह बहुत सरल मंत्र है, एक बार इसे आप अपने रोज मंगलवार की दिनचर्या में शामिल कर लेंगे तो यह मंत्र जो है रोग कष्ट निवारण करने में सहायक है। वह मंत्र इस प्रकार से है: ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्व शत्रु संहाराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। बहुत सरल मंत्र है, स्क्रीन पर दिया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे कम से कम आज जो है अपनी क्षमता अनुसार ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन बार या 108 बार जरूर से जाप कीजिएगा। निश्चित ही आपके जीवन में जो रोग कर्ज होते हैं ना, वह माफ़ होते हैं, धन संपदा में वृद्धि होती है। कहा जाता है आज के दिन किया गया कोई भी उपाय तत्काल फल देने वाला होता है। सरल सा उपाय है, नियम बना लीजिए, फिर देखिए कैसा बदलाव आपके जीवन में आता चला जाता है। साथ ही आप सभी को हनुमान चालीसा का एक बार या उससे अधिक बार भी जरूर से आज घर में पाठ करना है, निश्चित ही आपको लाभ होगा। दो उपाय हैं मैंने बताए, वीडियो उपयोगी है तो आपके लिए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री बालाजी महाराज लिखना ना भूलें। इसके बाद आता है तीसरा उपाय। तीसरा उपाय भी अपने आप में बहुत खास है। आप सभी के जीवन में बहुत अधिक सफलता कहीं से कुछ मिलती ही नहीं है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई परेशानियां चलती आ रही हैं, तो लाल रंग की मौली ले लीजिए। लाल रंग का धागा होता है ना, मौली, नाड़ा, लच्छा गुरु जी कहते हैं, वह अपनी लंबाई के अनुसार नाप लीजिए, सर से लेकर पैर तक नाप लिया और उसे लेकर चले जाइए हनुमान जी के मंदिर में। वहाँ जाकर आप सभी पहले लगाइए दीपक, चाहे तो चौमुखा लगाए, चाहे तो सामान्य दीपक लगाए, आपकी इच्छा है। भोग स्वरूप गुड़ चना जो भी भोग लगाना चाहते हैं वह भी लगा दीजिए। अब हनुमान जी महाराज के चरणों में उनके दाएं पैर में आपको इस लाल रंग के धागे को जो आपने लंबाई के अनुसार लिया है मौली, आज लाल रंग की ही चीज़ का उपाय ज़्यादा शुभ माना जाता है, तो आपको दाहिने हाथ में हनुमान जी के माफ़ कीजिए, बाईने पैर में समर्पित करना है। इसे धागे को बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें, मंत्र जाप इत्यादि करें। उसके बाद जो है आप सभी हनुमान जी के दाहिने पैर का जो सिंदूर है इसमें लगा लीजिए लाल धागे में और लेकर आ जाइए घर। घर लाकर जो है आप सभी इसे चाहे तो अपने कंठ में धारण कर लीजिए, गले में, चाहे तो हाथ के बाजू में या आप हथेली में धारण कर सकते हैं। गुरु जी कहते हैं जहाँ जाएँगे वहाँ सफलता प्राप्त करेंगे, कोई दुख तकलीफ पीड़ा दुर्घटना रोग ऊपरी बाधा आपके जीवन में नहीं आएगी। आज के दिन तो लाख गुना कोई भी उपाय फल प्राप्त होता है किसी भी सरल कार्य का, तो आज जरूर से कीजिएगा। साथ ही आप सभी जानते होंगे आज से अधिक मास शुरू हो रहा है, जितना संभव हो दीपदान करें। शिव मंदिर की चौखट में, शिव मंदिर में, शमी वृक्ष के नीचे, पीपल वृक्ष में, केला वृक्ष में और साथ ही बेलपत्र वृक्ष में और घर के मुख्य द्वार पर, यह पाँच स्थान पर्याप्त हैं अधिक मास में सब कार्यों की सिद्धि के लिए। चाहे तो पितरों के नाम का भी दीपक शाम के समय लगा सकते हैं, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इस महीने हनुमान जी महाराज की आराधना महादेव के लिए है और महादेव की आराधना हनुमान जी के लिए है। ऐसे में शाम के समय महादेव के मंदिर में आप सभी को कुछ ना कुछ लाल वस्तुओं का दान करना है। चाहे तो लाल जो है गुड़हल के फूल हनुमान जी को बहुत प्रिय हैं, महादेव को बहुत प्रिय हैं। अपने हाथों से आज मंगला गौरी व्रत भी है, माता गौरा के लिए और महादेव के लिए गुड़हल के फूल की माला बनाते हैं अपनी इच्छा अनुसार लाल धागे में, तो भी मनोकामना सिद्धि के लिए माना जाता है। माता गौरा के लिए खासकर उनकी आराधना का आज दिन है, तो यह कार्य जरूर से कर सकते हैं। साथ ही हनुमान जी को भी गुड़हल के फूल बहुत प्रिय हैं। आप सभी को आवश्यक रूप से उनके गले के लिए भी लाल रंग के धागे में अगर अपनी मनौती कहते हुए गुड़हल के फूल की माला समर्पित करते हैं तो भी आपके भाग्य खुल जाते हैं। सरल सरल से कार्य थे, आपको जरूर से करने हैं। साथ ही आज आप सभी को महादेव का लाल चंदन के खूब श्रृंगार करना है, तो भी बहुत फलों की प्राप्ति होती है। हनुमान जी महाराज के मंदिर में अगर आप पान का बीड़ा समर्पित करते हैं, पीले लड्डू समर्पित करते हैं मोतीचूर के, तो भी शुभ माना जाता है। साथ ही आज आप सभी को आवश्यक रूप से हनुमान जी महाराज के मंदिर में अगर आंकड़े के पत्ते मिल जाए ना, हालांकि आंकड़े के पत्ते की माला जो हमारे महादेव हैं उन्हें भी समर्पित होती है, उनके लिए भी बना सकते हैं। चाहे तो विशेष उपाय जो गुरुजी द्वारा बताया गया है, आंकड़े के पत्ते ले लीजिए आप, उसमें सभी में जो सिंदूर होता है ना हनुमान जी को समर्पित होता है, उससे सीताराम लिख दीजिए। मौली से बांधते हुए आपको माला का स्वरूप दे देना है। बचता है 107 पत्ते के बाद 108वां पत्ता, उसमें कुछ भी नहीं लिखना, उसे अपने दाहिने हाथ में लें, ऊपर से अपना बायां हाथ रखें और Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए अपनी मनोकामना बोल दीजिए। आप प्रतियोगी परीक्षा में उन्नति प्राप्त करना चाहते हैं, व्यापार में गति, रोग, कर्ज मुक्ति चाहते हैं, या आपके वैवाहिक अड़चन है जो कोई ना कोई स्वरूप में आपको परेशान करती है, तो जो भी मनोकामना है वह कहते हुए आपको पूर्ण रूप से इसे हनुमान जी महाराज के गले में धारण करवा देना है।
आंकड़े के पत्ते की माला अति शीघ्र मनोकामना पूर्ति में सहायक है। आप इस पवित्र महीने में किसी भी दिन यह कार्य कर सकते हैं, आज करते हैं तो अति श्रेष्ठ इसे कहा जाता है। कुल मिलाकर सरल सरल से कार्य आप सभी को आज के दिन ज़रूर से करने हैं। आज के दिन के तो इतने सारे उपाय हैं ना, जिसे इस छोटी सी वीडियो में कह पाना कठिन है। उन उपायों में से जो भी सरल सा उपाय आपको लगे ना कि मैं आज कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, करने का प्रयत्न करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। वीडियो उपयोगी रहा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।